दुनिया भर में इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप के क्रैश होने की शिकायत मिल रही है। दरअसल व्हाट्सएप पर एक अजीब तरह का लंबा सा मैसेज रिसीव होता है, जिसमें स्पेशल कैरेक्टर का इस्तेमाल होता है। इन स्पेशल कैरेक्टर वाले मैसेज का कोई मतलब नहीं होता। इसके चलते व्हाट्सएप इन मैसेज को डिकोड नहीं कर पाता है। यही वजह है व्हाट्सएप के क्रैश होने की।
व्हाट्सएप की कोडिंग लैंग्वेज की प्रभावित करने के लिए मैसेज को एक स्पेशल कैरेक्टर की मदद से खास तरह के मैसेज में डिजाइन किया जाता है। इस तरह के कई मैसेज और वी कार्ड वायरल हो रहे हैं, जिनकी वजह से व्हाटसप ऐप अपने आप क्रैश हो रहा है। इस जानकारी का खुलासा वेब बीटा की एक रिपोर्ट से हुआ है। आपको बता दें कि इससे पहले भी व्हाट्सएप मैलिशियस कोड वाले मैसेज के कारण कई बार क्रैश हो चुका है। वेब बीटा इन्फो की रिपोर्ट के मुताबिक इन मैसेज में ऐसे कैरेक्टर्स का इस्तेमाल किया गया है जिनके कारण ऐप क्रैश हो जाता है। इस तरह ही वी कार्ड भी ऐप को नुकसान पहुंचा रहे हैं। वी कार्ड मैसेज और मैलिशियल कोड वाले मैसेज से सबसे ज्यादा मिड रेंज वाले अफोर्डेबल डिवाइस को नुकसान पहुंचा रहा है, जिसमें कम पावरफुल चिपसेट का इस्तेमाल किया गया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि दुनिया भर के यूजर्स इस दिक्कत के चलते व्हाट्सएप नहीं चला पा रहे हैं। आंकड़ों पर गौर किया जाए तो व्हाट्सएप के 150 करोड़ से ज्यादा यूजर्स हैं और 10 करोड़ से ज्यादा ग्रुप्स हैं। प्रतिदिन लगभग पैंसठ अरब मैसेज भेजे जाते हैं। ऐसे में अगर ग्रुप्स में इस बग से प्रभावित मैसेज को भेजा जाए तो एक साथ कई यूजर्स को निशाना बनाया जा सकता है। इससे एक साथ कई यूजर्स की ऐप क्रैश होकर अनइंस्टॉल हो जाएगी। इसके बाद यूजर्स को ऐप दोबारा इंस्टॉल करनी होगी। हालांकि ग्रुप चैट डिलीट हो जाएगी।
ताज़ा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।